Hello guys, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे tips एंड ट्रिक्स लेके आए हैं जिन्हें आप यूज़ करके अपने काम को आसान कर सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और देखिए, पहली tips हमारी होगी इस तरह के जो पैकेट होते हैं उसी को लेके। और मैंने देखिए ये नमक का पैकेट लिया है और इस तरह के जो पैकेट लेके आते हैं तो हम खाली करते हैं कोई कंटेनर में। तो अगर आपके पास कोई कंटेनर ना हो या फिर कोई जेंट्स अलग रहते हो, उनके पास अगर कंटेनर ना हो तो उनके लिए ये tips बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए हमें क्या करना है, पैकेट को हमें इस तरह से कट करना है। देखिए कैंची से थोड़ा सा ही हम कट करेंगे देखिए, और कट होने के बाद हमें देखिए इतना सा ये कट कर लेना है। और फिर हम क्या करेंगे, देखिए इसके लिए हम लेंगे एक बोतल, खाली बोतल तो हमारे पास ऐसे ही पड़ी रहती है। तो देखिए मैंने इस तरह का एक खाली बोतल लिया है और इसका ऊपर का पार्ट कट कर लेंगे। और देखिए मैंने पहले से ही इसको कट करके रखा था और अब मैं इसके अंदर ये डालूँगी। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल tips है, आप इसका ज़रूर से ट्राई करिएगा। देखिए इस तरह की अगर आपकी कोई कंटेनर ना हो या फिर आपको खाली करना हो पैकेट को, तो आप इस तरह से देखिए पैकेट को यूज़ कर सकते हो। तो जैसे हमारे पास कोई सरफ का होता है या फिर कोई इस तरह की जो पैकेट होते हैं, हम इसका इजली से इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। और देखिए अब मैं इसके ऊपर लगा दूँगी टेप ताकि अच्छे से ये लगा रहे इसके ऊपर और नमक भी बाहर ना आए। तो इस तरह से हम इस पर टेप लगा देंगे। तो देखिए बहुत ही यूज़फुल tips है और देखने में भी कितना अच्छा लगता है। और अब हम देखिए इसको बंद कर देंगे ढक्कन से। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा ये इसका लुक आया है, बहुत ही सुंदर ये कंटेनर की तरह ही बना है देखिए। और जब भी हमें नमक को यूज़ करना हो तो देखिए इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपके लिए tips हेल्पफुल रही होगी। और अगली tips हमारी बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए घी को लेके होगी और घी की हम कैसे पहचान करें कि ये शुद्ध है या फिर नकली। तो आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी इसको पहचानने के लिए। तो देखिए हमें क्या करना है, इसके लिए हम एक लेंगे दिया। तो दिया तो हमारे घर में मिल जाता है इजली से, तो आप चाहे नया या पुराना कोई सा भी दिया ले सकते हो। और दिए के ऊपर आपको देखिए इस तरह से घी लगाना है। तो फ्रेंड्स घी को पहचानने के लिए ये बहुत ही यूज़फुल tips है, आप इस tips का ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। तो देखिए इस तरह से हमें घी लगा लेना है। और अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको हम रख देंगे फ्रीजर में। देखिए यहाँ पे तो इधर हम रखेंगे पाँच मिनट के लिए इसको रख देंगे। उसके बाद में हम आपको बताएंगे। तो देखिए पाँच मिनट बाद में आप देखोगे कि घी दिए के ऊपर देखिए इस तरह से जमा हुआ है।
और एक साइड में बिल्कुल भी नहीं है देखिए। तो इस तरह से हम घी की पहचान कर सकते हैं। तो हमारा ये घी एकदम शुद्ध है। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं और अगले tips भी हमारी बहुत ही यूज़फुल है। और देखिए मटर को लेके होगी और मटर को छीलना बहुत ही झंझट वाला काम लगता है। तो अगर आप इस tips को देख लोगे तो ये झंझट वाला काम भी आसान हो जाएगा। तो देखिए हमें क्या करना है, हमें लेना है इस तरह का जो ये चम्मच होता है जो हम अचार में यूज़ करते हैं, तो यही हमें चम्मच लेना है और इससे देखिए हम ये मटर छिलेंगे। तो बहुत ही अच्छा मैं आपको एक tips देने वाली हूँ, तो आपको ये वाली tips बहुत ही पसंद आएगी। देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, इस तरह की जो कॉटन की थैली होती है वो ले लेनी है, जो हम शॉपिंग बैग वाली जो कैरी बैग होता है वही हमें लेना है। और देखिए लेने के बाद थोड़ी-थोड़ी मटर को हमें डालना है, एक साथ हम मटर को नहीं डालेंगे। और डालने के बाद देखिए आपको इस तरह से इसको करना है। तो बहुत ही यूज़फुल tips है फ्रेंड्स, ज़रूर से ट्राई करिएगा। और देखिए ये वाली चम्मच लेना है हमें और इसमें देखिए इस तरह के जो ये छेद बने हुए हैं, इससे ये हमारी मटर बहुत ही आसानी से छिल जाएगी। देखिए इस तरह से हमें मारना है इसके ऊपर। तो सेम आप इस तरह से ही करना है आपको। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा आइडिया है। देखिए ज़्यादा अगर आपके पास मटर छीलना हो तो आप इस tips का ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। और देखिए हाथ से भी आपको इस तरह से कर लेना है। और अब हम देखेंगे देखिए मटर को, तो आप देख सकते हो काफ़ी हद तक ये मटर छिल गई है। देखिए तो आप देख सकते हो छिलके देखिए खाली है इसके और किसी में ये मटर है देखिए। तो हम एक दो अगर मटर रहेगी वो हम हाथ से छील लेंगे देखिए। तो फ्रेंड्स ये मटर छीलने का बहुत ही आसान तरीका है, आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। अगर आपको ज़्यादा मटर छीलनी है तो आप इस tips का यूज़ कर सकते हो। और सारी छिलके को हम निकाल देंगे और किसी में अगर मटर है तो वो हम निकालेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स इस तरह की जो ये थैलियाँ होती है वो भी हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल होती है। तो अगर आप के पास इस तरह की थैलियाँ हैं तो प्लीज़ आप बाहर ना फेंकें, आप इसको अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो देखिए ये कॉटन की थैली है और मैंने देखिए अब मटर को एक जगह पे निकाल के रख लिया है। तो इस तरह से देखिए हम मटर को छील सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो आई होप आपके लिए ये tips हेल्पफुल रही होगी। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं। और अगली tips हमारी देखिए अखरोट को लेके होगी। जैसे कि हम सब जानते हैं कि अखरोट को छीलना और बहुत ही मुश्किल काम है। तो अगर आप इस tips का यूज़ करोगे तो ये अखरोट छीलना भी हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो देखिए अगर हम इस तरह से छीलते हैं तो हमारे हाथ में नेल में दर्द होने लगता है और वो टूटता भी नहीं है। तो इसके लिए देखिए हमें एक लेना है पीलर और इसको हमें देखिए इस तरह से करेंगे, घुमाएँगे इसके अंदर डाल के तो ये आसानी से देखिए निकल जाएगा। देखिए इस तरह से। तो ये बहुत ही यूज़फुल है, आप इस तरह से देखिए छील सकते हो। देखिए तो इस tips का ज़रूर से ट्राई करिएगा आप। और देखिए एक तरीका और बताते हैं आपको छीलने का। तो देखिए आपको दो अखरोट इस तरह से लेना है और लेने के बाद आपको क्या करना है, देखिए बराबर में रखना है इसको और इस तरह से आप करोगे तो ये देखिए छिल जाएगा। तो इस तरह से भी देखिए आप अखरोट को छील सकते हो। तो बहुत ही यूज़फुल tips है फ्रेंड्स, आप इस tips का ज़रूर से यूज़ कीजिएगा, बहुत ही हेल्पफुल है। तो देखिए एक हम आपको और बताते हैं, इस तरह से हमें बराबर रखना है और आप सोच रहे होंगे कि हाथ में लग जाती है, तो ये हाथ में बिल्कुल भी नहीं लगेगा। देखिए आपको इस तरह से छीलना है, देखिए इस तरह से हम रखेंगे और बहुत आसानी से ये निकल जाता है। देखिए इस तरह से। तो इस tips का आप ज़रूर से यूज़ कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही यूज़फुल है। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं। तो देखिए अगले tips हमारी बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए इस तरह की जो पैकेट होते हैं इसे हम गांठ लगाते हैं तो बहुत मुश्किल काम होता है और हमें पता ही नहीं होता है कि किस तरह से लगाते हैं इसको। तो आपको देखिए इस तरह से करना है, दोनों साइड में आप इस तरह से कर लीजिएगा और करने के बाद आपको देखिए इस तरह से थैली को करना है और अब हम देखिए आसानी से इसके ऊपर गांठ लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल है। आप इस तरह से देखिए इस तरह की जो थैली आती है तो इसको गांठ लगा सकते हो इस तरह से। तो I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.